जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। तुलसी की महिमा तो शायद कौन नहीं जानता है। सनातन धर्म में तुलसी को एक पवित्र पौधा माना गया है और जगत के संचालक भगवान विष्णु को तुलसी का पत्र बेहद प्रिय है और यही वजह है कि तुलसी को हरिप्रिया भी कहा जाता है। सनातन धर्म में लगभग हर पूजा में तुलसी पत्र का इस्तेमाल होता है, कुछ पूजाओं को छोड़ करके लगभग हर पूजा में तुलसी पत्र का इस्तेमाल होता ही होता है। तुलसी सनातन धर्म के दृष्टिकोण से बेहद शुभ पौधा माना जाता है और केवल धर्म के दृष्टिकोण से ही नहीं बल्कि अपने औषधीय गुणों की वजह से भी भारत के घर घर में तुलसी पाई जाती है। लेकिन तुलसी के पत्तों को तोड़े जाने के कुछ नियम हैं जिनका आपको पालन करना चाहिए, वरना आपको बहुत नेगेटिव इफेक्ट्स, बहुत नेगेटिविटी, बहुत नकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। क्या है तुलसी पत्र को तोड़ने से पहले के नियम, उससे जुड़े जरूरी नियमों के बारे में आप जान लीजिए। तुलसी को सबसे पहले कभी भी नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए, इससे बहुत बड़ा दोष लगता है। तुलसी को तोड़ते वक्त हमेशा उंगलियों के पोरों का इस्तेमाल करें, आगे वाले हिस्से से तोड़ें, नाखूनों से कभी ना तोड़ें। और यदि आपके घर में कोई तुलसी का पौधा है जो सूख चुका है तो उसे घर में न रखें, या तो उसे किसी नदी में प्रवाहित कर दें या फिर कहीं जमीन के नीचे दफना दें। सूखा तुलसी का पौधा घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है, नेगेटिविटी लेकर के आता है। कभी भी बिना स्नान करे तुलसी को न छुएं गलती से भी। सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के दौरान तुलसी का महत्व बहुत बढ़ जाता है। इस दौरान घर में मौजूद भोजन के साथ तुलसी पत्र रखकर उस भोजन को सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के प्रभाव से बचाया जाता है, ऐसी मान्यता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह कार्य सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण से पहले कर लेना चाहिए, क्योंकि सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के दौरान तुलसी के पत्ते को तोड़ना या तुलसी को हाथ लगाना निषेध माना गया है शास्त्रों में। हाँ, भगवान शंकर और उनके पुत्र भगवान गणेश को तुलसी पत्र अर्पित करना निषेध है, कभी नहीं चढ़ाना चाहिए। शिवलिंग पर या भगवान गणेश जी को कभी भी तुलसी पत्र अर्पित नहीं करना है। वहीं भगवान विष्णु को तुलसी पत्र अर्पित करने से बहुत ही शुभ फल प्राप्त होते हैं। अमावस्या, द्वादशी और चतुर्दशी के दिन भी तुलसी के पत्तों को तोड़ना कंप्लीटली वर्जित माना गया है। रविवार के दिन भूल से भी तुलसी का पत्र ना तोड़ें और ना ही इसे जल दें। रविवार के दिन जल भी नहीं देना है तुलसी में। ऐसा करने से बहुत नेगेटिव इफेक्ट्स बॉडी पर आ जाते हैं, बहुत नेगेटिव इफेक्ट्स घर में आ जाते हैं। जितना हो सके तुलसी के पत्तों को तोड़ने से बचें। हमेशा कोशिश करें कि उन तुलसी के पत्तियों को पहले इस्तेमाल हों जो स्वतः टूटकर जमीन पर गिरी हों, उन्हें पहले इस्तेमाल करें। मान्यता है कि तुलसी के पत्तों में राधा जी का वास होता है।
और क्योंकि सूर्यास्त के बाद भगवान श्री कृष्ण राधा रानी वन में राधा जी के साथ रास रचाते हैं, ऐसे में सूर्यास्त के बाद तुलसी के पत्तों को कदापि नहीं तोड़ना चाहिए। मान्यता तो यह भी है कि इससे भगवान कृष्ण और राधा जी के रास में खलल पड़ता है और आपके जीवन में दिक्कतें आनी नेचुरली शुरू हो जाती हैं। स्वाभाविक है कि आएंगी आएंगी। भगवान को चढ़ाए जाने वाले प्रसाद में जब भी तुलसी के पत्ते का इस्तेमाल करें तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि ये पत्ते 11 दिनों से ज्यादा पुराने ना हो। 11 दिन से ज्यादा पुराने पत्ते भगवान को अर्पित नहीं करने चाहिए। लेकिन 11 दिन के अंदर टूटे हुए जो पत्ते होते हैं तुलसी के, उनको शुभ माना जाता है, उनको फ्रेश ही, ताजा ही माना जाता है। आप 11 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। हमारी वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।